Hello everyone, this is Deepak Nishad, welcome to my channel. Friends, आप लोग का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि हम लोग सीटेट का पीवाईक्यू कर रहे थे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एनालिसिस कर रहे थे, आज भी हम लोग एक MATHEMATICS SECTION का एनालिसिस करेंगे। ये पेपर है 28 दिसंबर 2021 का। तो I hope आप लोग सेशन एंजॉय करेंगे। तो चलिए आज का सेशन हम लोग शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। If you have 3 1 rupee coin, 2 2 rupee coins and 1 10 rupee coins, in how many ways you can give 14 rupees to me? कह रहा है कि अगर आपके पास तीन रुपए, तीन सिक्के हैं एक एक रुपए के, दो सिक्के हैं दो रुपए के और एक सिक्का है दस रुपए का, तो आप चौदह रुपए किस तरीके से देख सकते हैं? तो देखिए दस रुपए का सिक्का तो एक ही है, तो उसको तो आपको तो देना ही पड़ेगा। अब ये एक सिक्का हो गया। फिर दो रुपए का सिक्के दो हैं, तो ये दो दो रुपए के सिक्के दे सकते हैं। तो एक तो ये तरीका हो गया। एक हो गया क्या, दस रुपए के सिक्के दे दीजिए प्लस एक सिक्का दो रुपए का दे दिया और फिर दो सिक्के एक एक रुपए के हो गए। तो ये एक दूसरा तरीका हो गया। और कोई तरीका हो सकता है क्या? तीन सिक्के एक रुपए के, अगर दस रुपए का एक सिक्का और तीन सिक्के दे देंगे और फिर दो रुपए, तो वो एक्स्ट्रा हो जाएगा, पंद्रह रुपए हो जाएगा। तो हमारे सिर्फ पास दो तरीके हैं जिस तरीके से हम चौदह रुपए दे सकते हैं किसी को। ओके, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Second option, that is 2। In how many ways पूछा था, किन कितने तरीकों से दे सकते हैं, तो हम दो तरीके से चौदह रुपए बना सकते हैं इन सिक्कों का इस्तेमाल करके। Got it? ये प्राइमरी लेवल का पेपर है सीटेट का, इसलिए बहुत इजी क्वेश्चन होते हैं और ये क्वेश्चन रिपीट्स भी होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। If we multiply all the digits given on a keypad of a mobile phone, the product will be. कह रहा है कि अगर मोबाइल फ़ोन की कीपैड पे दिए हुए सारे डिजिट्स को हम मल्टीप्लाई करें तो आंसर क्या होगा? तो क्या होगा? मोबाइल पैड पे कितने डिजिट्स होते हैं? 10 digit. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 0 यहाँ पे होता है। यहाँ पे हैशटैग या स्टार ऐसे कुछ एस्ट्रिक होता है। अगर हम इन सारे 10 डिजिट्स को मल्टीप्लाई कर दें तो देखिए 1 से लेके 9 तक हम मल्टीप्लाई करें तो, तो अब तो हमें कुछ आंसर मिलेगा, लेकिन लास्ट में हम 0 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर will be 0। सभी 10 डिजिट्स को हम आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, जीरो, हमें रिजल्ट मिलेगा जीरो। Got it? Okay. ये है एक मोबाइल फ़ोन के कीपैड पर दी गई संख्याओं को यदि गुणा किया जाए तो गुणनफल होगा शून्य। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कह रहा है next question, in a garden there are 48 foot marks of kangaroos, 12 foot mark of rabbits and 40 foot marks of duck. How many kangaroo, rabbits and ducks are standing respectively in the garden? क्या कह रहा है, 48 कंगारू हैं, 12 रैबिट्स हैं और 40 डक्स हैं। अब देखिए हमें ध्यान रखना है कि यहाँ इन जानवरों के कितने कितने पैर होते हैं। कंगारू के कितने पैर होते हैं, 4। हालांकि वो चलता कि दो पैरों पे ही है जंप करते हुए, और रैबिट के वो चारों पैर इस्तेमाल करता है दौड़ने के लिए। और डक के कितने पैर होते हैं, 2। तो अब इनको डिवाइड कर देंगे, 48 को 4 से डिवाइड करेंगे तो कितने आएंगे, 12। ये 12 रैबिट को 4 से डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, 3, और 40 डक्स को 2 पैर से डिवाइड करेंगे तो हमें मिल जाएगा आंसर 20। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, 12, 3 एंड 20, इतने इतने जानवर रिस्पेक्टिवली हैं। 12 कंगारूज हैं, 3 रैबिट्स हैं और 20 डक्स हैं। Got it? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। पीवाईक्यू करने से हमें ये मिल जाएगा क्योंकि क्वेश्चन रिपीट होते हैं और हमें एक आइडिया मिल जाता है। Got it? आप लोग अपने फ्रेंड्स के साथ ये सेशन को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा ताकि वो लोग भी फ़ायदा उठा सके इस वीडियो का। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। A rectangular field has 4 centimeter length and 3 centimeter width. From the corner of this field, a small square side of 1 centimeter is cut off. What will be the ratio of the length of the boundary of the rectangular field before cutting square and length of the boundary of the rectangular field after cutting square? देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक रेक्टेंगुलर फील्ड है, मान लीजिए ऐसे रेक्टेंगुलर एक फील्ड है जिसकी 4 सेंटीमीटर क्या है लेंथ है और 3 सेंटीमीटर क्या है विड्थ है। अब क्या रखा है, एक कॉर्नर से एक कॉर्नर से ऐसे कट करके निकाल दिया गया। ये फोर सेंटीमीटर लेंथ थी और थ्री सेंटीमीटर। तो लेंथ ऑफ द बाउंड्री, तो लेंथ ऑफ द बाउंड्री मतलब पेरीमीटर पूछा है। पेरीमीटर क्या होता है? किसी भी एरिया मतलब रीजन का सम ऑफ ऑल साइड्स, सारी साइड्स को प्लस कर देंगे तो हमें पेरीमीटर निकल जाएगा। या बाउंड्री पूछा है तो सभी साइड्स को प्लस कर दी, तो यहाँ पे क्या क्या हो जाएगी boundary? Four plus three seven, seven plus four eleven, eleven plus three fourteen, इसका ये हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कितना बचेगा, इधर से फोर सेंटीमीटर कट कर एक सेंटीमीटर निकाल दिया गया है तो ये तो बचा थ्री सेंटीमीटर, और यहाँ इस साइड से भी निकाल दिया गया तो कितना बचा टू सेंटीमीटर, और ये फोर सेंटीमीटर होगा और ये थ्री सेंटीमीटर। लेकिन एक बात है, यहाँ से एक सेंटीमीटर एक सेंटीमीटर करेंगे तो ये भी, इसको भी हम ऐड करेंगे और ये भी ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, three plus three six, six plus one seven, seven plus eight, seven plus one eight, eight plus two ten और टेन प्लस फोर फोर्टीन। इसकी भी बाउंड्री कितनी आ रही है, फोर्टीन सेंटीमीटर। तो रेशियो क्या हो जाएगा, ओरिजिनल का और जो बाद में कट किया गया था स्क्वायर उसका, तो वन रेशियो वन हो जाएगा। हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, one ratio one. Length of the boundary पूछी थी तो हमें सभी बाउंड्रीज की साइड को हमें क्या कर देना है, ऐड करके हमें इस तरीके से निकालना है। Got it? इसका आंसर क्या हो जाएगा, one ratio one. Got it? चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। San wishes to pour 2 liter of milk into 3 bottles so that the first bottle hold half of the milk, the second bottle holds 3/4 of the rest of the milk, the third bottle holds 1/5 of the remaining milk. How much amount of the milk will be left with then the filling all the 3 bottles? देखिए आप इसको हिंदी में भी पढ़ के समझ लीजिए। सान दो लीटर दूध को तीन बोतलों में इस प्रकार डालना चाहता है कि पहली बोतल में आधा दूध, दूसरी बोतल में बाकी दूध का तीन चौथाई और तीसरी बोतल में बचे हुए दूध का एक बटे पाँच मात्रा हो। तीनों बोतलों भरने के बाद सान के पास कितने मात्रा में दूध बचेगा? तो देखिए उसके पास कुल दूध कितना है, दो लीटर। अब फर्स्ट बोतल में क्या करता है, आधा भर देता है। आधा भर देगा मतलब आ, दो का आधा कितना, एक लीटर भर देगा। ये फर्स्ट बोतल है। सेकंड बोतल में क्या बचेगा, सेकंड बोतल में कह रहा है तीन चौथाई बचे हुए दूध का, तो बचा हुआ दूध कितना, एक लीटर, और उसका तीन चौथाई एक लीटर का हम तीन चौथाई निकालेंगे तो कितना आएगा? 750 एम एल, क्योंकि एक लीटर में कितना होता है? एक हज़ार एम एल। ओके, तो सेकंड बोतल में कितना आएगा? 750 एम एल। अब थर्ड बोतल है, थर्ड बोतल में भी बचे हुए दूध का एक बटे पाँच है। तो देखिए जो एक लीटर बचा था उसमें से 750 एम एल यहाँ सेकंड बोतल में भर दिया, अब उसमें से 250 एम एल बचा है। 250 एम एल का भी एक बटे पाँच मतलब 50 एम एल इसमें भर दिया गया थर्ड बोतल में। तो अब शान के पास कितना दूध बच जाएगा? तो देखिए एक लीटर तो ये और 750 और 50 एम एल, मतलब 1800 एम एल उसने दूध भर दिया है तीन बॉटल में, और दो लीटर कुल दूध था, तो कितना दूध बच जाएगा? 200 M L. Okay, got it. इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? First answer that is 200 M L will be remaining to the San. Okay, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Varun has rupees ten currency note with him. He purchase a pen of rupees six. Shopkeeper give him some coin of rupees one and rupees two in return. How many total coin he has received? देखिए वरुण के पास दस रुपए का करेंसी नोट है, दस रुपए का नोट है, उसने छः रुपए का पेन खरीदा। अब शॉपकीपर को उसने वरुण ने दस रुपए का नोट दिया, तो शॉपकीपर उसको कुछ एक रुपए के सिक्के देता है और कुछ दो रुपए के सिक्के देता है, तो उसके पास कुल कितने सिक्के होंगे? तो देखिए शॉपकीपर कितना लौटाएगा वरुण को? चार रुपए। अब चार रुपए में उसने एक रुपए के सिक्के भी दिए हैं, दो रुपए के सिक्के भी दिए हैं, तो जाहिर सी बात है अगर सिर्फ दो रुपए के सिक्के देता तो सिर्फ दो सिक्के देता, टू इंटू टू फोर हो जाता। लेकिन उसने एक रुपए के भी सिक्के दिए तो मतलब उसने दो रुपए का एक सिक्का दिया होगा, मतलब दो रुपए, और एक रुपए के सिक्के दिए हैं तो वो दो सिक्के दिए होंगे, तब तो जाके टू प्लस टू फोर हो जाएगा। तो दो सिक्के एक रुपए के और एक सिक्का दो रुपए का, टोटल सिक्के कितने हो जाएंगे उसके पास? तीन सिक्के। थर्ड आंस-, थर्ड ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। Got it. Varun के पास टोटल कितने सिक्के हो जाएंगे? तीन सिक्के हो जाएंगे, एक रुपए के दो सिक्के और दो रुपए का एक सिक्का।
Got it. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए ये सब क्वेश्चन रिपीट होते हैं बार बार सीटेट में। तो फिर the sum of six consecutive number is 45। What is the sum of square of first three number from the given six consecutive number. देखिए कॉन्स्क्यूटिव नंबर्स क्या होते हैं, लगातार आने वाली संख्या, क्रमगत। छह क्रमागत संख्याओं का योग 45 है। छह क्रमागत संख्याओं में से पहली तीन संख्याओं का वर्गों का योग क्या है। तो देखिए छह क्रमागत संख्या क्या है, योग 45 है। तो देखिए इसको कैसे करेंगे, पहली संख्या को मान लीजिए x है, तो दूसरी संख्या क्या हो जाएगी, उसमें एक प्लस कर दे। क्रमागत संख्या हम कैसे प्राप्त करते हैं, प्लस वन प्लस टू करते जाते हैं तो हमें मिल जाती है। पहली संख्या x है तो उसमें दूसरी संख्या x plus one हो जाएगी, तीसरी संख्या x plus two हो जाएगी, चौथी संख्या x plus three हो जाएगी, पांचवी संख्या x plus four हो जाएगी और छठी संख्या x plus five हो जाएगी। अब इन सब का योग कह रहा है तो इन सबको प्लस कर देंगे, x plus three, x plus four and x plus five. इसका योग कितना है, 45। तो देखिए x कितने x हो जाएंगे, सिक्स एक्स हो जाएंगे और नंबरों को जोड़ लीजिए, one plus two three, three plus three six, six plus four ten, ten plus five fifteen, ये हो गया 45। अब सिक्स एक्स फिफ्टीन को उधर ले जाके माइनस कर देंगे तो कितना हो जाएगा 30। तो x की वैल्यू निकाल लेंगे तो थर्टी अपॉन सिक्स कितना हो जाएगा 5। तो देखिए x की वैल्यू 5 आ गई तो उसकी नेक्स्ट संख्या क्या हो जाएगी, 6 7 8 9 और 10। हमसे कह रहा है कि पहली तीन संख्याओं के वर्गों का योग क्या होगा। तो देखिए पहली संख्या कितनी है 5, उसका स्क्वायर कितना हो जाएगा 25, दूसरा है 6, 6 का स्क्वायर 36 और 7 का स्क्वायर 49। प्लस कर दीजिए, six plus five eleven, eleven plus nine twenty, one hundred ten. That is the first option. 110 जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। Got it. I hope आप सब लोग को समझ आया होगा। लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन 110। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
क्वेश्चन क्या कह रहा है, statement A one is not a prime number and statement B one is not a composite number. देखिए हिंदी में भी पढ़ लीजिए, एक एक अभाज्य संख्या नहीं है, सही बात है, और एक एक भाज्य संख्या नहीं है, ये भी सही बात है। प्राइम नंबर क्या होते हैं? प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जिसके सिर्फ दो फैक्टर्स होते हैं, या तो वो खुद से डिवाइड होता है या फिर वन से। जैसे टू, थ्री, फाइव, सेवन, इलेवन, ये सब क्या है? प्राइम नंबर है। वन इसमें प्राइम नंबर में नहीं आता है। सबसे स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर अभाज्य संख्या कौन सी होती है? दो। तो ये तो बात सही है, वन एक प्राइम नंबर नहीं है। दूसरा है one is not a composite number. Composite number क्या होता है? ऐसी संख्या जिसके मोर देन टू फैक्टर्स होते हैं। और सबसे स्मॉलेस्ट कंपोजिट संख्या कौन सी होती है? फोर। जैसे इसके फैक्टर कौन कौन से होंगे? गुणज वन, टू और फोर। ये तीन, मतलब ये तीनों नंबर से डिवाइड हो जाएगा, तो ये इसके more than three more than two factors हैं। ओके, तो वन कंपोजिट नंबर की फैमिली में भी नहीं आता है और वन प्राइम नंबर के ग्रुप्स में भी नहीं आता है। तो ये दोनों स्टेटमेंट क्या है? सही है। तो देखिए पहला ऑप्शन है both A and B are true, right, that will be the answer. Both A and B statements are true. बाकी देखिए ए एंड बी ये नहीं, तो ये याद रखिए one is not a prime number and one is not a composite number. Got it? दोनों ए और बी सत्य हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Two third of three twentieth is, देखिए कितना सिंपल सा क्वेश्चन है। टू थर्ड दैट इज मतलब two by three and three twentieth that is three by twenty, तो ये कितना हो जाएगा? Two by twenty that is two twentieth. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हालांकि इसको सिंपल करके वन अपॉन टेन भी कर सकते हैं, वन टेंथ भी लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे टू ट्वेंटियथ ही दिया है, तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? First option. Okay, two third of three twentieth is two twentieth. Okay, दो बीसवा इसका राइट आंसर हो जाएगा। Got it? चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में।
Geeta want to fence a land with a hundred metre wire. Which shape of the land she should fence so that she can have the maximum area. Geeta के पास 100 मीटर वायर है, तो वो किस तरह के मतलब क्षेत्र को वो कवर करे, फेंस लगाए कि मैक्सिमम उसका क्षेत्रफल हो। तो देखिए सेम लेंथ और सेम रेडियस हो तो सबसे ज़्यादा एरिया कौन घेरता है? Circular shape. अगर टू डायमेंशनल की बात की जाए तो सर्कुलर शेप सबसे ज़्यादा एरिया बात करे कवर करेगा, और थ्री डायमेंशन में बात करें तो स्फेयर सबसे ज़्यादा एरिया मतलब वॉल्यूम होगा उसका। गॉट it? अगर सेम लेंथ और सेम रेडियस की बात की जाए तो। ओके, तो अगर वो सर्कुलर शेप का फील्ड कवर करेगी तो उसका क्या होगा? मैक्सिमम एरिया होगा। गॉट it? इसका राइट आंसर हो जाएगा वृत्ताकार। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Teacher give Swara two shapes, a rhombus and a kite. She asks her to tell the name of the shape having more lines of symmetry. Swara responded. देखिए टीचर जो है स्वरा को दो शेप देती है, एक रोम्बस, ये कुछ डिस्टॉर्टेड बन गया है, मतलब रोम्बस एक ऐसा होता है जिसकी सारी साइडें क्या होती हैं बराबर, और काइट कैसी होती है ऐसे, इसकी ये अपोजिट साइड, ये एडजेसेंट साइड इक्वल होती हैं और ये साइड इक्वल होती हैं, और इसकी सारी साइडें क्या होती हैं इक्वल होती हैं। तो वो शेप बताइए जिसमें सबसे ज़्यादा सिमेट्री होगी। तो देखिए सिमेट्री का मतलब क्या होता है, ऐसे ऐसी लाइन खींचना जैसे वो फिगर दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाए, लेफ्ट हैंड साइड एकदम राइट हैंड साइड के इक्वल हो। तो देखिए रोम्बस एक ऐसा फिगर है जिसमें हम ऐसे ऐसे डायगनल से इस डायगनल से मैक्सिमम जो है सिमेट्री हो सकती है, लेकिन इसमें ऐसे ही सिमेट्री हो सकती है, वर्टिकल, हॉरिजेंटल नहीं हो सकती क्योंकि ये साइड्स इक्वल नहीं होंगी। गॉट it? तो वो कौन सा शेप होगा जिसमें सबसे ज़्यादा लाइन सिमेट्री लाइन होगी, वो होगा रोम्बस। ओके, इसका आंसर हो जाएगा समचतुर्भुज। गॉट it? चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
A bus from Delhi leave every half an hour from a bus terminal. An inquiry clerk told a passenger that the bus had left 10 minutes ago and the next bus will leave at 9:25 a.m. At what time did the inquiry clerk give the information to the passenger? Hindi में भी पढ़ लीजिए। दिल्ली में एक बस हर आधे घंटे में बस टर्मिनल से निकलती है। एक पूछताछ क्लर्क ने एक यात्री को बताया कि बस 10 मिनट पहले ही निकली है। हर आधे घंटे पे बस निकलती है दिल्ली टर्मिनल से, और एक यात्री को बताया कि 10 मिनट पहले ही बस निकली है और अगली कब निकलेगी, 9:25 पे बस निकलेगी। तो पूछताछ क्लर्क ने यह जानकारी यात्री को कब दी? तो मतलब देखिए हर आधे घंटे पे निकलती है और उसने 10 मिनट बाद पूछा, मतलब और उसने कहा कि अगली बस पूर्वाह्न 9:25 पर निकलेगी, मतलब 10 मिनट निकलने के 10 मिनट बाद यात्री ने पूछा और अगली बस मतलब उसके पूछने के 20 मिनट बाद निकलेगी। तो 9:25 पे निकलेगी तो उसमें से 20 मिनट माइनस कर दीजिए, तो 9:05 पे क्लर्क ने यात्री को जानकारी दी। Got it? सुबह के नौ बज के पाँच मिनट पे क्लर्क ने यात्री को जानकारी दी। और अगर पूछता कि बस कब निकली आखिरी, 9:25 पे अगर अगली बस निकलेगी तो आखिरी बस कब निकलती, तो इसमें से 10 मिनट और माइनस कर देते, 9:25 है तो हम क्या करते, अगर इससे पूछता कि 30 मिनट पहले बस निकलती तो हम यहाँ से 1 घंटा लेके यहाँ पे 60 मिनट इसको दे देते, और यहाँ पे क्या करते थे 8 घंटे, और यहाँ पे फिर क्या हो जाता 8 घंटे 85 मिनट, और उसमें से 30 मिनट हम माइनस करते तो ये 5 और ये 5, 8:55, मतलब आखिरी बस कब निकली है आठ बज के पचपन मिनट पे। Got it? लेकिन इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, नौ बज के पाँच मिनट पे क्लर्क ने यात्री को जानकारी दी है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following rectangle can have maximum perimeter? देखिए पेरीमीटर अभी मैंने बताया था कि लेंथ ऑफ ऑल साइड्स को हम पेरीमीटर कहते हैं। तो कौन से रेक्टेंगल का सबसे ज़्यादा पेरीमीटर होगा? Rectangle with area 60 centimetre and one side is 1 centimetre. देखिए यहाँ पे एरिया 60 सेंटीमीटर स्क्वायर है और एक साइड क्या है 1 सेंटीमीटर, तो लेंथ इंटू ब्रेथ होता है, एरिया जो 60 है, तो अगर लेंथ या ब्रेथ मान लीजिए 1 है तो लेंथ भी क्या होगी, 60, 60 वन या 60 होगा, तब तो एरिया 60 सेंटीमीटर उसका आएगा। लेकिन जब पेरीमीटर निकालेंगे तो पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या होता है, टू एल प्लस बी, तो 60 प्लस 1, 61 और इंटू 2, यहाँ पे कितना हो जाएगा, 132 मीटर पेरीमीटर हो जाएगा। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी 60 सेंटीमीटर स्क्वायर है, लेकिन वन साइड क्या है, 2 सेंटीमीटर, तो 2 इंटू थर्टी हो जाएगा। यहाँ पे पेरीमीटर कितना हो जाएगा, 2 into thirty two, that is 64 metre. यहाँ पे क्या है, rectangular with area 60 centimetre, one side 6 centimetre. Area तो सेम है लेकिन साइड क्या है, 6 सेंटीमीटर। अगर ब्रेथ 6 सेंटीमीटर है तो लेंथ कितनी हो जाएगी, 10, that is 2 into 16 हो जाएगा, ये 32 मीटर होगा इसका। एंड यहाँ पे कितना है, 60 सेंटीमीटर स्क्वायर है और वन साइड कितनी है, 12 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, 2 12 प्लस 5 17, यहाँ पे 34 मीटर पेरीमीटर हो जाएगा। तो हमसे पूछा है which of the following have the maximum perimeter, तो पेरीमीटर कौन सा होगा, 132, जब एक साइड क्या हो, 1 सेंटीमीटर की हो, तब जो है मैक्सिमम पेरीमीटर हो जाएगा। गॉट it. बाकी एरिया तो सब में सेम है। इस रेक्टेंगल के साथ हम जाएंगे। ओके, आयत जिसका क्षेत्रफल 60 वर्ग सेंटीमीटर परंतु एक भुजा क्या है, 1 सेंटीमीटर होगी, इसका सबसे अधिक परिमाप होगा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Doctor has advised Aman to drink plenty of water every day. He drink 14 glasses of water regularly. If the capacity of the glass is 300 ml, how many liter of water he drink in a week? देखिए डॉक्टर ने अमन को ये बताया कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीजिए, तो वो एक दिन में 14 ग्लास पानी पीता है और एक ग्लास में कितना पानी आता है, 300 एम एल, तो एक हफ्ते में कितना पानी पीता है। तो सिंपल सी बात है, 14 ग्लास पीता है और 300 एम एल, तो मतलब 14 इंटू थ्री हंड्रेड और फिर इसको 7 से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि ये एक दिन की बात है और फिर 7 दिन की बात होगी तो 7 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा 14 इंटू ट्वेंटी वन हंड्रेड। ओके, तो ये जाएगा जीरो जीरो फोर्टीन वन जा फोर्टीन का वन फोर्टीन, ये हो जाएगा 29,400 एम एल। तो कितना लीटर पानी पी जाता है एक हफ्ते में? 29.4 लीटर। Got it? Okay, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Identify the angle made by the middle alphabet of the word one. क्या करना है हमें? इस अल्फाबेट मतलब मिडिल का अल्फाबेट जो एन है उसका एंगल बताना है हमें। तो देखिए एन है, इसको हम रोटेट कर दें मान लीजिए ऐसे, तो ये कितना एंगल बन रहा है या यहाँ पे कितना एंगल बन रहा है। जब एंगल 90 डिग्री से कम बनता है तो उसे हम क्या कहते हैं? एक्यूट एंगल। क्या कहते हैं? Acute angle. 0 से 89 डिग्री तक अगर एंगल रहता है तो हम उसे क्या कहते हैं? एक्यूट एंगल या न्यून कोण। तो एन कौन सा एंगल बना रहा है? न्यून कोण बना रहा है, that is acute angle. Okay, right angle कितना होता है? 90 डिग्री। और ऑब्ट्यूस एंगल कितना होता है? 91 डिग्री से लेके 179 डिग्री तक। ओके, 180 डिग्री अगर हो जाता है तो स्ट्रेट एंगल हो जाता है। Okay, one of the one के बीच वाले अक्षरों द्वारा बनाने वाले कोण की पहचान कीजिए, तो इसका आंसर है न्यून कोण। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब ये देखिए 15 क्वेश्चंस एप्टीट्यूड, अब ये पेडागॉजी यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी। ओके, पढ़ते हैं पहला question, which of the following is the correct order according to Polya's problem solving model. देखिए पोलियास एक मनोवैज्ञानिक थे, उनके प्रॉब्लम सॉल्विंग के क्या तरीके हैं। पहला है understanding the problem, devise a plan, look plan, carry out the plan. Second option है understand the problem, devise a plan, carry out the plan and look back. Third है devise a plan, understand the problem, carry out the plan, look back. Fourth, devise a plan, understand the problem, look back, carry out the plan. Okay, तो देखिए इनमें से कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करने का क्या सही तरीका होता है। देखिए पहले क्या है, understand the problem, understand the problem. देखिए ये दोनों ऑप्शन नहीं होंगे। पहला है डिवाइस अ प्लान। आप पहले ही प्लान डिवाइस नहीं कर लेंगे जब तक आप प्रॉब्लम को समझेंगे नहीं। अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम, पहले प्रॉब्लम को समझेंगे। डिवाइस अ प्लान, ठीक है, प्रॉब्लम को समझ के हम उसके मुताबिक एक प्लान तैयार करेंगे। फिर हम इसमें ऑप्शन है पीछे देखेंगे और फिर प्लान को जो है कैरी करेंगे। नहीं, हम प्लान बना के ही पीछे थोड़ी ना देखेंगे। पहले हम प्रॉब्लम को समझेंगे, प्लान बनाएँगे, फिर उसको प्लान को लागू करेंगे और फिर पीछे देखेंगे कि क्या रिजल्ट आया। ओके, तो ये जो है करेक्ट ऑर्डर है किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के। ओके, समस्या को समझना, योजना तैयार करना, योजना को कार्यान्वित करना और पुनः जांचना, ये इसके आंसर होंगे। ओके, ये पोलियास के समस्या समाधान मॉडल के अनुसार सही क्रम है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which one of the following is not true about the nature of concept in mathematics? इनमें से क्या ट्रू नहीं है नेचर ऑफ कॉन्सेप्ट? देखिए हमसे इसमें पूछा है कि क्या ट्रू नहीं है, ये ध्यान देने की बात है। हिंदी में पढ़ लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा गणित में अवधारणाओं की प्रक्रिया के संदर्भ में सही नहीं है? तो देखिए क्या है, एब्स्ट्रैक्ट इन नेचर, एब्स्ट्रैक्ट तो है, हायरार्किकल इन नेचर ये भी है, logical in nature, mathematical concept logical होते हैं, मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट जो है कंक्रीट होते हैं। कंक्रीट मटेरियल क्या होते हैं, जैसे हार्ड ऑब्जेक्ट्स जिन्हें हमें टच कर सकते हैं। नहीं, ये हम जो है मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट को हम समझ सकते हैं, हम लॉजिक लगा सकते हैं। ओके, इसमें से क्या है, वो कंक्रीट उसका नेचर नहीं है, ठोस पदार्थ कोई चीज नहीं है वो। ओके, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, मूर्त प्रकृति नहीं है। निम्नलिखित में से कौन से गणित में अवधारणाओं के प्रति के संदर्भ में सत्य नहीं है? तो ये सब सारी चीजें तो सत्य हैं भाई, अमूर्त है, श्रेणीबद्ध है और तर्कसंगत भी है, लेकिन मूर्त प्रकृति उसकी नहीं होती है गणित की। ओके, राइट आंसर इसका ये हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। इस क्वेश्चन को ध्यान रखिएगा, फिर से रिपीट हो सकता है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
After teaching place value of number, a teacher gave the following question to solve. Take two digits, say 3 and 5, make 4 digit number using both the digit equal number of time. Is your answer unique? Which of the following statement is correct for the above context? एक टीचर ने प्लेस वैल्यू का कॉन्सेप्ट पढ़ाने के बाद क्या दिया, क्वेश्चन दिया, टेक टू डिजिट, मतलब टू डिजिट दे दिया थ्री एंड फाइव और उससे यूज करके फोर डिजिट्स नंबर बनाने। तो ये इस तरह के क्वेश्चन देने का मतलब क्या आंसर इसका क्या यूनिक होगा। फोर, हमारे पास नंबर सिर्फ दो हैं और फोर डिजिट नंबर्स बनाना है, तो इसके आंसर तो बहुत सारे हो सकते हैं। मान लीजिए थ्री थ्री बच्चा ऐसे बना दे, three three five five, five three five three बना दे, थ्री फाइव थ्री फाइव बना दे, या फाइव फाइव थ्री थ्री बना दे। तो देखिए यूनिक आंसर तो नहीं है इसका। तो इसके ऑप्शन क्या क्या दे रखे हैं। It is an open ended question and give the opportunity to student the analyse and critique each others responses. बात तो सही है, ये ओपन एंडेड क्वेश्चन है क्योंकि इसके बहुत सारे आंसर है और अपॉर्चुनिटी दे रहा है स्टूडेंट को एनालाइज करने के लिए। सेकंड है it is an example of closed ended question. ये closed ended, closed ended question क्या होते हैं, जिसके आंसर फिक्स होते हैं, सिर्फ एक ही आंसर होता है। थर्ड है multiple responses to a question should be discouraged in mathematics. Multiple response को हमें डिस्करेज करना है मैथमेटिक्स में, ये ऑप्शन नहीं, गलत है। It is an example of contextual question, ये समझने के लिए तो नहीं, ये एक ओपन एंडेड क्वेश्चन है और ये अपॉर्चुनिटी देता है स्टूडेंट को एनालाइज करने के लिए। Got it? Hindi में भी पढ़ लीजिए। यह एक खुले सिरे वाला प्रश्न है जो छात्रों को आपस में एक दूसरे के उत्तरों का विश्लेषण और आलोचना करने का अवसर प्रदान करता है। ओके, बाकी ये सारे ऑप्शन गलत हैं। ओके, गॉट it. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है 49। Miss Sonali, a class first mathematics teacher, give the following activity to her learner. Miss Sonali एक क्लास फर्स्ट की मैथमेटिक टीचर हैं, वो कुछ फॉलोइंग एक्टिविटी देती हैं लर्नर्स को, अपने स्टूडेंट्स को। Sorting shells, stone, token of different size and colour.
Arranging different stick in a bundle according to their length. Third है collecting sticks, feather, leaves from their surrounding and tie them in a group. Fourth, threading the beads to form a garland for counting. इस तरह की कुछ एक्टिविटी देती हैं। This type of activities are, इस तरह की गतिविधि से क्या लाभ होगा? Done in primary class for leisure, ये प्राइमरी क्लास पे की जाती हैं। It is a waste of time of teacher should focus on solving problem, ये नेगेटिव वर्ड है, वेस्ट ऑफ टाइम, ये क्वेश्चन ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। Only done in pre primary hence an irrelevant activity in class first, ये इररिलेवेंट एक्टिविटी है, ये भी एक नेगेटिव वर्ड है, ये ऑप्शन भी नहीं होगा। फोर्थ है useful for assessing children readiness to introduce important concept like number counting in arithmetic. देखिए यूजफुल फॉर एसेसिंग मतलब हेल्प करने के लिए, ये बहुत यूजफुल है children readiness to introduce important concept, एक कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस करने के लिए ये एक्टिविटीज हेल्पफुल हैं, ये जो है वर्ड पॉजिटिव है तो ये ज़्यादा सही है, तो इसलिए इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन ज़्यादा सही हो जाएगा। ओके, बाकी ऑप्शन तीनों गलत हैं। पर फोर्थ है, अंक गणित में महत्वपूर्ण अवधारणाओं जैसे संख्या गणना का परिचय देने के लिए बच्चों की तत्परता के आकलन में सहायक है। ओके, बाकी देखिए ये समय नष्ट करने, ये नेगेटिव वर्ड है, केवल पूर्व प्राथमिक कक्षा में किए जाते हैं, कक्षा एक के लिए असंगत है, ऐसा नहीं है। प्राथमिक कक्षाओं में फुर्सत मौज मस्ती के लिए सिर्फ किए जाते हैं, ऐसा नहीं है। अगर कुछ एक्टिविटी कर रहे हैं तो बच्चे जरूर कुछ ना कुछ सीखेंगे। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। According to national curriculum framework 2005, which of the following process are indicative of mathematization of child thinking? Mathematical communication also through a formula. Second option is solving the problem using formal procedure and checking the answer from the answer key. Third option है estimating the weight of different object in surrounding and discussing the answer with peer and teachers. Doing an activity on addition following the strict prescribed instruction given by the teacher. Okay, Hindi में भी पढ़ लीजिए इसको।
राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार निम्न में से कौन सी प्रक्रिया बच्चे के चिंतन के गणितीकरण की सूचक है? राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा के अनुसार कौन से प्रक्रिया है जो बच्चे के चिंतन में गणितीकरण की सूचक है? बच्चा गणित सीख रहा है कि नहीं, ये किस बात से हमें मतलब कौन सी चीज़ इंडिकेट करती है? गणितीय संप्रेषण केवल सूत्र के द्वारा होना चाहिए। देखिए, एक मैथमेटिकल कम्युनिकेशन सिर्फ फॉर्मुलेस के द्वारा होना चाहिए, नहीं। प्रश्न को हल करने के लिए मानक क्रिया विधि का उपयोग और उत्तरों की जांच स्तर के लिए कुंजी का करना, ये भी नहीं है। मतलब हल तो कर रहा है लेकिन पीछे आंसर शीट देख के कर रहा है, तो ये भी इंडिकेशन नहीं है। आसपास की भिन्न भिन्न वस्तुओं को भार का अनुमान लगाना और उत्तरों को सहपाठियों तथा शिक्षकों के साथ विचार विमर्श करना। देखिए जो ये वर्ड है ना, शिक्षकों के साथ और सहपाठियों के साथ विचार विमर्श करना, ये चीज़ सही है बच्चों के लिए, तो ये ऑप्शन सही हो सकता है। थर्ड फोर्थ है, शिक्षक द्वारा दिए गए सुनिश्चित निर्देशों के अनुसार योग का क्रियाकलाप। सिर्फ शिक्षक द्वारा दिए गए निर्देशों का, तो टीचर ने फॉर्मूला बता दिया, उसके इस बात बच्चे कर रहे हैं तो, तो बस खाली रट रहे हैं, तो रोट लर्निंग नहीं होनी चाहिए, तो ये ऑप्शन गलत है। थर्ड ऑप्शन क्या है, सबसे सही है। आसपास की भिन्न भिन्न वस्तुओं के भार का अनुमान लगाना, उत्तरों का सहपाठियों तथा शिक्षकों के साथ साथ विचार विमर्श करना। अगर शिक्षक छात्र जो है शिक्षक से प्रॉब्लम पूछ रहे हैं तो यही तो इंडिकेट कर रहा है कि बच्चे के चिं-, बच्चे के चिंतन में गणितीकरण हो रहा है। ओके, गॉट it, इसका राइट आंसर थर्ड हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। According to NCF 2005, the shape of mathematics education has become taller and more spindly rather than broad and rounded. This mean क्या है मतलब है? फर्स्ट ऑप्शन है there is no communication between primary school and high school teacher. Two, topics have been introduced in hierarchical level of difficulty in mathematical curriculum. Fourth है over the year the mathematical curriculum has increased in volume by inclusion of many new topics. And fourth option है a curriculum acceleration has led to pruning of some basic topic to include new topic which are of significance in higher mathematical education. देखिए कुछ क्वेश्चन में ऑप्शन बहुत बड़े-बड़े होते हैं, इसको फोर्थ तक पढ़ते पढ़ते पहले वाले ऑप्शन भूल जाते हैं, तो ध्यान से पढ़िए और इसको हिंदी में भी पढ़ लेते हैं। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार गणित शिक्षा का आकार चौड़ी गोली होने के स्थान पर ज़्यादा ऊंचा और तकुआकार हो गया है। इसका अर्थ क्या है?
देखिए, प्राथमिक विद्यालय और उच्च विद्यालयों के शिक्षकों के पारस्परिक संवाद नहीं है, ऐसा तो नहीं है। फोर्थ है, गणित पाठ्यक्रम में विषयों का परिचय कठिनाई के श्रेणीबद्ध स्तरों के अनुसार दिया गया है। हाँ, पहले इजी मतलब एक पहले इजी वाले चैप्टर, फिर वो ऐसे चैप्टर बुकों में दिए रहते हैं जो बाकी पीछे वाले चैप्टर में आगे वाले चैप्टर का भी यूज किया जाता है। थर्ड ऑप्शन है, गत वर्षों में बहुत से नए विषयों का समावेश से गणित पाठ्यक्रम में परिमाण में बुद्धि वृद्धि हुई है। गत वर्षों में बहुत से नए विषयों का समावेश से गणित पाठ्यक्रम में परिमाण में वृद्धि हुई है। और फोर्थ ऑप्शन, पाठ्यचर्या में गतिमान होने के कारण कुछ आधारभूत विषयों को काट छाट की गई है, जिससे कि नए विषयों का समावेश किया जा सके और जो कि उच्च गणित के अध्ययन के लिए महत्वपूर्ण है। देखिए ये ऑप्शन क्या है, ज़्यादा सही है, कुछ काट छाट की गई है और कुछ नए टॉपिक्स जोड़े गए हैं। ओके, इसलिए जो गणित एनसीएफ 2005 के अनुसार गणित शिक्षा का आकार चौड़ा और गोलीय होने के स्थान पर ज़्यादा ऊंचा और तकुआकार हो गया है। Fourth option will be the right option. Okay, fourth option is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 52, concept maps are commonly used in mathematic teaching. Which of the given statement are true about concept maps? Concept maps क्या होते हैं? अवधारणा मानचित्र। It is a complex network depicting a relationship between all the sub concept of the concept. Concept map क्या है? पहले एक आधार मानचित्र बना लेते हैं, मतलब हमें जैसे कोई पाठ पढ़ाने से पहले हम उसके बारे में थोड़ा बहुत बता देते हैं तो बच्चे छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट समझ जाते हैं। ठीक है, ये इसे हम कहते हैं कॉन्सेप्ट मैपिंग। फिर है it is a linear arrangement of all the sub concept of the concept. Fourth option, they can be used as diagnostic tool to identify difficulty in learning that student are facing. And fourth, they help a teacher to gain new insight into the nature of the mathematics. देखिए यहाँ पे सारे ऑप्शन सही लग रहे हैं, लेकिन हमें सबसे बेस्ट ऑप्शन चुनना होगा। और फिर इनमें से भी ये जो ऑप्शन में दिया है इनमें से जो सही होगा वो हमें चुनना होगा।
तो देखिए, it is a complex network depicting the relationship between all the sub concept of the concept. ये एक रिलेशनशिप स्थापित करता है सभी कॉन्सेप्ट और सब कॉन्सेप्ट के बीच में, ठीक है। It is a linear arrangement of all the sub concept of the concept. ये सिर्फ एक लीनियर अरेंजमेंट होता है, नहीं, ये लीनियर अरेंजमेंट नहीं है। C, they had to be used as diagnostic tool. ये एक टूल्स की तरह यूज किया जा सकता है ताकि आइडेंटिफाई की जा सके डिफ़िकल्टीज को, कि बच्चे की क्या डिफ़िकल्टी आ रही है सीखने में। और they help in a teacher to gain new insight into the nature of mathematics. ये टीचर को भी हेल्प करते हैं एक नए दृष्टिकोण से समझने के लिए। D, A C and D are true, तो बी एंड सी नहीं, B and D, B C D, A C D. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Fourth, A C and D. Okay, गणित के अध्ययन के सामान्यतः अवधारणा मानचित्रों का उपयोग किया जाता है। ओके, तो इसका आंसर क्या है? Fourth option, A C and D. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following represent the correct matching pair. इसमें से देखिए मैच द फॉलोइंग है, formative assessment, teacher centred classroom, child centred classroom और ग्रुप असेसमेंट। देखिए कुछ दिया है कि फॉर्म और हमें मैच करना है। इसको हिंदी में देख लेते हैं और अच्छे से समझ लेते हैं। रचनात्मक आकलन, शिक्षक केंद्रित कक्षा, छात्र केंद्रित कक्षा, सामूहिक आकलन। तो देखिए इसका ऑप्शन क्या है? रचनात्मक आकलन। पहले देख लेते हैं शिक्षक केंद्रित कक्षा, बच्चे तथ्य को स्मरण करते हैं और वे लिखित परीक्षा के द्वारा आके जाते हैं। ये शिक्षक केंद्रित कक्षा में होता है जहाँ टीचर ही एक डिक्टेटर की तरह काम करता है। बच्चों को दे दिया जाता है कि उसको याद करो और लिखित परीक्षा से उनका आकलन होता है। छात्र केंद्रित कक्षा में क्या होता है? चाइल्ड की सारी जरूरतों को ध्यान में रख के पढ़ाया जाता है। क्या बच्चे निजी, एकाकी और समूह दोनों तरह से काम करते हैं। इन क्रियाकलापों के द्वारा करके वे आगे जाते हैं। ये ओके। सामूहिक आकलन, सामूहिक आकलन क्या है? सामाजिक कौशलों और सहयोगी अधिगम प्रक्रियाओं को आंकने में सहायक होता है। सामूहिक जैसे ग्रुप टेस्ट, तो ये सामाजिक, इसमें हमें सोशल स्किल्स के बारे में भी पता चल जाता है। और रचनात्मक आकलन क्या है? ये जो फोर्थ ऑप्शन है, ज्ञात करता है कि एक समय विधि में बच्चे की विभिन्न विषयों और व्यक्तित्व के अन्य आयामों में क्या क्या समझ बनी है, क्या बदलाव आया है और क्या प्रगति हुई है। ओके, जैसे हम एक टाइम पीरियड के बाद वो टेस्ट लेते हैं ना, फॉर्मेटिव असेसमेंट, सेमेटिव असेसमेंट, तो वो काम कर रहा है। तो देखिए सेकंड का क्या है, फर्स्ट, थर्ड का सेकंड और फोर्थ का थर्ड और फर्स्ट का फोर्थ। तो ऑप्शन देख लेते हैं। देखिए ए का फोर्थ, बी का सेकंड, सी का सेकंड, डी का थर्ड। ये हमारा ए ऑप्शन ही सही आंसर है। Got it. ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा हो गया है, इस वजह से हमें बार-बार स्क्रॉल करना पड़ रहा है। इसका राइट आंसर क्या है, फर्स्ट ऑप्शन। ओके, इंग्लिश में भी देख लीजिए। फॉर्मेटिव असेसमेंट क्या है, find out what learning changes and progress has taken place in the child over a period of a time in different subject and other dimension of personality. Okay, teacher centred में चिल्ड्रन मेमोराइज, चाइल्ड सेंटर्ड में children work both individually and in group. Group assessment help to assess social skills. Okay, ये सारे मैच द फॉलोइंग हो गए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following is not an appropriate assessment method for primary class children? इसमें से कौन सा अप्रोप्रिएट नहीं है? A test based on recalling of fact and formulae, एक ऐसा टेस्ट होना चाहिए जिसमें मेमोराइज पे, रोट लर्निंग पे या फैक्ट्स पे होना चाहिए कि बच्चे याद करके आएँ और उनको लिखें। ऐसा टेस्ट होना चाहिए। प्राइमरी लेवल के लिए बात की जा रही है, प्राइमरी क्लास चिल्ड्रन के लिए, तो ये सही नहीं है। A subjective test according to the learning level of the children, एक ऐसा टेस्ट होना चाहिए जो छात्रों के लर्निंग लेवल के अनुसार होना चाहिए, सही है। Using ICT based tool for assessment, technology का यूज करना, IT, ये भी सही है। यूजिंग कॉन्सेप्ट मैप, मानचित्रण का यूज करना, ये भी सही है। तो हमसे पूछा क्या था, not appropriate, तो इसलिए फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। Test based on recalling of fact and formulae is not appropriate for primary class children. Got it. एक परीक्षा जो कि तथ्य और सूत्रों को स्मरण करने पर आधारित हो, ये चीज प्राइमरी लेवल के बच्चों के लिए उपयुक्त विधि नहीं है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। A primary class teacher is using a variety of concrete material to teach place value to his student. These include, एक टीचर को अपने बच्चों को पढ़ा, प्लेस वैल्यू पढ़ाने के लिए कंक्रीट मटेरियल यूज करिए, टीएलएम यूज करिए, टीचिंग लर्निंग मटेरियल। तो इसका क्या मतलब होता है, कौन कौन से यूज कर सकती है? डाइंस ब्लॉक, ब्लॉक एक तरह के ऐसे सिस्टम होते हैं जिसपे अलग तरह की स्ट्रिप, कलरफुल स्ट्रिप होती हैं। Bundle of match stick, match stick place value पढ़ाने के लिए नहीं यूज कर सकते। फेक करेंसी नोट, ये तो नोट वाला चैप्टर, करेंसी चैप्टर पढ़ाने के लिए सही रहता है। और एबेकस, एबेकस सबसे बढ़िया सिस्टम है, ये सबसे पुरानी विधि है जो चाइना में आविष्कार की गई थी, जिसका कैलकुलेशन और एडिशन करने के लिए यूज किया जाता था। इसमें ऐसे अबेकस में ऐसे तार लगे रहते हैं, फिर उसमें बीड्स लगी रहती हैं कलरफुल, तो इसके माध्यम से हम पढ़ा सकते हैं। एबेकस और डाइंस ब्लॉक के हेल्प से हम प्लेस वैल्यू का कॉन्सेप्ट पढ़ा सकते हैं। तो कौन सा ऑप्शन है? Which of the following represent appropriate classification of the concrete material? A and D are proportional material. A और डी क्या है? सही मटेरियल है ये सब पढ़ाने के लिए। ए एंड बी नहीं है, बी एंड डी नहीं है और ए एंड सी भी नहीं है। ओके, ए एंड डी सम अनुपाती सामग्री है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 56, assessing children previous knowledge of mathematical concept is important because. Children के प्रीवियस नॉलेज को असेस करना क्यों जरूरी है? It help in memorising mathematical fact, ये हेल्प करता है मैथमेटिकल फैक्ट को मेमोराइज करने में। Second, mathematics is integrated with other subject, mathematics जो है इंटीग्रेटेड है, मतलब अदर सब्जेक्ट के साथ समाहित है। Third, it is helpful in summative assessment, ये समेटिव असेसमेंट में हेल्प करता है। Fourth, mathematical concept are hierarchical in nature, mathematical concept क्या है? श्रेणीबद्ध होते हैं। तो इसमें से क्या इम्पोर्ट, क्यों इंपॉर्टेंट है? तो इसका राइट आंसर क्या है? Mathematical concept are hierarchical in nature. Mathematical concept क्या होते हैं? श्रेणीबद्ध होते हैं। ओके, हिंदी में पढ़ के समझ लीजिए अच्छे से। बच्चों को गणितीय अवधारणाओं का पूर्व ज्ञान आकलन के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि गणितीय अवधारणाओं की प्रकृति श्रेणीबद्ध होती है।
श्रेणी में मतलब एक सीरीज में लगी रहती है, इजी टू हार्ड, इस तरीके से अरेंज किया जाता है। इसलिए पूर्व ज्ञान का आकलन करना जरूरी होता है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Sum of six and seven is thirteen, it is an example. छः और सात का योग तेरह होगा, ये किस तरह का उदाहरण है? डेफिनेशन है, प्रपोजिशन है, ओपन सेंटेंस है, कंजक्शन है। तो इसका राइट आंसर है ये प्रपोजिशन है। Okay, sum of six and seven is thirteen, it is an example of proposition. ये एक साध्य प्रतिज्ञप्ति है, कोई परिभाषा नहीं है, कोई मुक्त वाक्य नहीं है, संयोजन समुच्चयबोधक वाक्य नहीं है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following level of cognitive domain are responsible for divergent thinking process? इनमें से कौन से जो है कॉग्निटिव डोमेन है रिस्पॉन्सिबल है डाइवर्जेंट थिंकिंग प्रोसेस के लिए? निम्नलिखित संज्ञानात्मक क्षेत्र के स्तरों में अपसारी चिंतन प्रक्रियाओं के लिए कौन सा उत्तरदायी है? डाइवर्जेंट थिंकिंग मतलब ब्रॉड थिंकिंग के लिए कौन से डोमेन जो है वो है? Knowledge, comprehension and application. Second है analysis, synthesis and evaluation. Third है knowledge, analysis and evaluation and fourth है कॉम्प्रिहेंशन, एनालिसिस एंड इवैल्यूएशन। तो इसका राइट आंसर जो होगा क्या होगा? Analysis, synthesis and evaluation. विश्लेषण करना, संश्लेषण करना और फिर मूल्यांकन करना। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। To solve 76 into 32, a student uses the following method. 76 into 32, देखिए इस तरीके से इसने सॉल्व किया है। For the above method which of the following statement is true. Student ने इस तरह के 76 इंटू 32 को प्रॉब्लम करने के लिए सॉल्व किया और इस तरीके से आंसर निकाला। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है? Informal technique of problem solving should be discouraged among learner. ये एक इनफॉर्मल तरीका है, इसलिए क्या है, डिस्करेज कर देना चाहिए, गलत बात है। Student does not have an conceptual knowledge. Student को जो है कॉन्सेप्ट मैथ मल्टीप्लिकेशन का कॉन्सेप्ट नहीं पता है, ये भी सही नहीं है। The method used by student reflect her understanding of the properties of multiplication. जो मेथड यूज किया गया है स्टूडेंट के द्वारा वो ये शो करता है कि मल्टीप्लिकेशन की डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ को वो जानता है। बात तो सही है। Fourth option, student will get zero marks in written test for using this method. Student को जीरो मार्क्स मिलना चाहिए अगर ये रिटन टेस्ट में इस तरीके से करता है। ये भी गलत है। ये क्या है, इसका राइट आंसर क्या है, फॉर द अबव क्या है, this method used by student reflect the her understanding of the properties of multiplication. Okay okay, चलो फिर है next question, the most appropriate reason for introducing geo board based activity could be. जो सबसे मोस्ट अप्रोप्रिएट रीजन क्या है जियो बोर्ड का इंट्रोड्यूस करना एक्टिविटीज में। ऑप्शन है to teach lines and angle to learner, to teach different type of angle to learner, to teach volume to learner, to provide concrete representation for many investigation in geometrical concept. क्या है जियो बोर्ड, क्या है, जैसे इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड्स होते हैं, जैसे आजकल एलसीडी एलईडी इस पे आजकल यूज करके पढ़ाया जाता है, तो इसका एक्टिविटीज़ में क्यों यूज किया जाता है, तो लाइंस एंड एंगल पढ़ाने के लिए, डिफरेंट टाइप ऑफ ट्रायंगल पढ़ाने के लिए, वॉल्यूम पढ़ाने के लिए, या to provide concrete representation for many investigation in geometrical concept. जो ज्योमेट्री में हम ब्लैक बोर्ड या व्हाइट बोर्ड पे नहीं बना सकते, उस तरह के थ्री डी ज्योमेट्री का कॉन्सेप्ट रिप्रेजेंट करने के लिए कंक्रीट रिप्रेजेंटेशन का अप्रोप्रिएट रीजन है जियो बोर्ड का यूज करने का। ओके, ये था आज का लास्ट क्वेश्चन। तो आप लोग को सेशन कैसा लगा, कोई डाउट हो, कोई कंफ्यूजन हो तो आप उसे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, सॉल्यूशन का सॉल्यूशन दिया जाएगा जो है। और वीडियो को लिंक जो है शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मिलेंगे हम लोग जल्दी नेक्स्ट क्लास में। ये वीडियो को लाइक करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू। आज के लिए बस इतना ही।